हाज़रीन आदाब, शुक्रिया Nishast Dilli. कविता का शीर्षक है Umeed Ab Bhi Baaqi Hai, कवि Ravishankar Upadhyay. जब धुंधली होने लगती है उम्मीद की किरण, जब टूटने लगता है आशा और विश्वास, जब प्रकृति की अनंत दुनिया में से, तभी प्रकृति की दुनिया अनंत दुनिया में से आती है आश्वासन की एक आवाज़, जो धीरे धीरे भर देती है एक ललक जीवन की उद्दाम आकांक्षाओं की। भय और विश्वास के बीच जीतता सदैव विश्वास ही है। भले ही सीता को हर ले जाए रावण, भले ही भिक्षा में मांग ले जाए इंद्र कवच कुंडल, भले ही कारागार में डाल दिए जाएं देवकी और वसुदेव, भले ही अनसुनी कर दी जाए नागासाकी और हिरोशिमा से उठती कराहें, भले ही मिट्टी में मिला दी जाएं करुणा और शांति की आदमकद प्रतिमाएं, भले ही बार बार प्रहार करे मनुष्यता के दुश्मन बनारस और लाहौर पर, भले ही न बख्शा जाए घंटे की ध्वनि और अजान की आवाज़, भले ही न छोड़ी जाए गंगा और जमुनी की अजस्र धारा, भले ही न छोड़ी जाए कोयल की कोकिल कंठी तान से मुलायम हो रही डाल, भले ही उजाड़ दिए जाएं चिड़ियों के घोंसले, अपने वजूद और अपनी मिट्टी से जुड़े लोगों को, अपने वजूद और अपनी मिट्टी से जुड़े लोगों को उनकी आदिम आकांक्षाएं बचा ही लेंगी, जब तक बची रहेगी पृथ्वी, जब तक बची रहेगी पृथ्वी। शुक्रिया।